एक रुपया से भी कम के प्राइस पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम वाला शेयर विकास इन्फोटेक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। विकास इन्फोटेक लिमिटेड को हम एमपीएस के नाम से भी जानते हैं। ये इकलौता ऐसा penny stock है जो कि एनएसई व बीएसई दोनों पे लिस्टेड है और एक रुपया से कम के प्राइस पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम वाला स्टॉक है। विकास इन्फोटेक लिमिटेड को मैं काफ़ी लंबे अरसे से कवर करते आ रहा हूं और आप इसमें लंबे टाइम में देखें तो बहुत बढ़िया रिटर्न रहा है। पाँच साल में चौदह सौ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। इस स्टॉक का प्राइस लगभग एक साल पहले सिर्फ बीस पैसा था, वहां से इस स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी आई और स्टॉक ने ऑल टाइम हाई एक रुपया साठ पैसा टच किया, ये फरवरी 2022 में। और उसके बाद रूस यूक्रेन वार के दरमियान जब सारे बाज़ार में गिरावट आई, उसी टाइम इस स्टॉक में भी गिरावट आई और स्टॉक लगभग 50% तक करेक्ट हुआ और फिलहाल उसी गिरावट के कारण स्टॉक आपको काफ़ी सस्ते दामों पे अवेलेबल है। तो अब चूंकि मार्केट अपना रिकवरी काफ़ी तेज़ी से कर रहा है, स्टॉक भी अपना रिकवरी करने के लिए जी तोड़ कोशिश में लगा हुआ है और इसी कारण स्टॉक में कभी आप आठ नौ परसेंट का उछाल देख रहे हैं तो कभी पाँच छः परसेंट का। हालांकि ये अभी सस्टेन नहीं कर पा रहा है, परंतु अपना कोशिश जारी है और इसके कारण ये स्टॉक बहुत जल्द आपको अपना ब्रेकआउट देने के बाद बहुत तेज़ी से फिर अपना पुराने ट्रैक पे लौटने की कोशिश में लगा हुआ है और बहुत जल्द ये स्टॉक आपको पुराने ट्रैक पे लौटता हुआ दिखेगा भी। तो स्टॉक फ़िलहाल पैंसठ पैसा से लेके पचासी पैसा के बीच घूम रहा है और जिस दिन ये नब्बे पैसे का ब्रेकआउट दिया उसके बाद इस स्टॉक में एक तेज़ उछाल देखने को मिलेगा। ऐसे स्टॉक को खरीदने से पहले आपको अपने लेवल से भी रिसर्च कर लेनी चाहिए। चूँकि यह penny stock है तो ऐसे स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने से बचने चाहिए। अपने पोर्टफोलियो का मैक्सिमम दस परसेंट ही penny stock में निवेश करने चाहिए। यह सबसे ज़्यादा वॉल्यूम वाला स्टॉक है, इसमें लगभग अंठावन मिलियन से एबव का वॉल्यूम है और वॉल्यूम इंडिकेट करता है इसमें सबसे ज़्यादा खरीद बिक्री होने का। यह एक डेप्ट फ्री penny stock है। हालांकि यहाँ पे आपको प्रमोटर होल्डिंग लगभग नौ के बराबर है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए यदि आप इस स्टॉक में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो बेस्ट होगा इसमें आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करें और पैंसठ पैसा से लेकर पचहत्तर पैसा के बीच में एसआईपी करें। टारगेट इसमें आपको एक रुपया साठ पैसा का फर्स्ट टारगेट होगा, जिसके लिए टाइम फ्रेम थ्री मंथ का है।